हाय गाइस तो अगर आप यूपी बिहार में रहते होंगे ना तो आपने ये वाली रेसिपी ज़रूर ट्राई की होगी। सबसे पहले इसे बनाने के लिए मैंने दो कप लिया है गेहूँ का आटा, उसके बाद मैंने एक कप लिया है इसमें चीनी मतलब एक कटोरी, उसके बाद मैंने दूध डाला है। दूध को आपको एक ही बार में नहीं डालना है, अगर आपको अंदाज़ा हो तो आप डाल सकते हो, नहीं तो आप धीरे धीरे करके डालिएगा और इसका ना एक रनी सा बैटर बनाना है आपको, जो ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं होना चाहिए और ज़्यादा पतला भी नहीं होना चाहिए। उसके बाद आपको तवा को हीट होने के लिए रख देना है। यहाँ पर मैंने लोहे का तवा लिया हुआ है और आप बैटर देख सकते हो कितना थिक है और कितना पतला है। तो इसी हिसाब से आपको कंसिस्टेंसी रखनी है। उसके बाद मैंने इसमें मस्टर्ड ऑयल डाल दिया है और उसके बाद ना बैटर को एक कलछुल डाला है। उसके बाद ना इस बैटर को आपको फैलाना है। तो यहाँ पे ना मेरी मम्मी हाथों से ही फैला रही हैं क्योंकि स्टार्टिंग में ना मेरे से बिगड़ जाता है तो मैंने मम्मी की मदद ली। लेकिन आँच हाई होने की वजह से ये नीचे से थोड़ा सा जल गया तो आपको आँच धीमी कर देनी है। जैसे अब ये सेकेंड वाला देखिएगा, बहुत सुंदर बन के तैयार हो गया। थोड़ा सा एक चम्मच के करीब तेल, उसके बाद ना आपको कलछुल लेनी है। कलछुल की ही मदद से आपको इसको ना गोल सर्कल कर देना है, जितनी मात्रा में इसे आप फैलाना चाहो, जितना मोटा बनाना चाहो। जैसे हम चीला वगैरह बनाते हैं ना, सेम प्रोसेस से यही बनता है, लेकिन ये बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है। हर जगह की ना अलग अलग स्पेशल रेसिपी होती हैं, जैसे हमारे यहाँ इसे चौथा कहते हैं और ये एकदम चीले जैसा ही सेम प्रोसेस है। जैसे कोई लोग सूजी का बनाते हैं, कोई लोग बेसन में सब्जियाँ काट के बनाते हैं, वो सब अपने हिसाब से आप ना हर क्षेत्र में जाएँगे ना तो हर चीज़ की अलग अलग वेराइटी मिलती जाती है। तो जब ये एक साइड से कुक हो जाए, अभी देख सकते हो आप कितना सुनहरा कलर आया आज धीमा करने की वजह से। तो दोनों साइड जब ये अच्छे से कुक हो जाएगा तो दो तीन बार पलट के पकाएँगे और उसके बाद अपने बर्तन में सर्व कर लेंगे। सेम तरीके से एक और बना के मैं आपको दिखाती हूँ। सबसे पहले थोड़ा सा तेल डालना है तवे पे और उसके बाद आपको बैटर लेना है। बैटर आप एक कलछुल ले सकते हो, जितना बड़ा बनाना हो उस हिसाब से मैंने एक मीडियम साइज़ की कलछुल से लिया है एक कलछुल। उसके बाद बैटर को सबसे पहले तो जिस भी शेप में मुझे करना था वो करा है। उसके बाद इसके बैटर को ना ऊपर से हटा दिया जो एक्स्ट्रा दिख रहा है। उसके बाद जब ये अच्छे से ऊपर से ये दिख रहा है ना, जब कुक हो गया है तो साइड साइड से किनारों से ना इसको हटाएँगे ताकि ये टूटे ना और उसके बाद एक ही बार में पलट देंगे। तो यहाँ पे ना इसको पलट देंगे जब ये सुनहरे कलर का हो जाएगा। और आज आपको ध्यान रखनी है, हाई फ्लेम नहीं करनी है। जब ये अच्छे से कुक हो जाए तो थोड़ी देर के लिए इसे ना मतलब कलर लाने के लिए आप आँच कर सकते हो, लेकिन जब अच्छे से ये कुक हो जाए तब अपने प्लेट में निकाल के और थोड़ा सा मिर्ची का अचार या आम का अचार भी ले सकते हो। और इतना औसम कॉम्बिनेशन है ना, ये रेसिपी आपको एक बार ज़रूर ट्राई करनी चाहिए। यूपी बिहार में बहुत ज़्यादा मात्रा में बनता है, इसको चोथा कहते हैं। आपके यहाँ क्या कहा जाता है, अगर आपके यहाँ बनता है तो ज़रूर कॉमेंट करके बताइएगा, या आप इसे आटे का चीला कह सकते हो। बहुत ज़्यादा स्वीट लगता है और बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। जब गन्ने का रस ताज़ा ताज़ा ना घर में बनता है ना, तब इसकी रेसिपी ये वाली बनाई जाती है, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है।